हेलो स्टूडेंट, मैं हूं राजेश बड़ारिया और computer4quant चैनल के अंदर आपका हार्दिक स्वागत है। तो देखिए, हम कर रहे हैं 5000 इंपॉर्टेंट क्वेश्चन की सीरीज, जिसके अंदर हम कर रहे हैं अभी जो सब्जेक्ट ले रखी है वो computer network. तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। मेरे चैनल का नाम है computer4quant। ओके, तो अगर वीडियो पसंद आता है तो please like and share video और प्लीज़ कमेंट ज़रूर करें, कमेंट ज़रूर करें। अगर आपको अच्छा लगे तो भी कमेंट करें, नहीं लगे तो भी कमेंट करें और लाइक करना ना भूलें, ठीक है। तो देखिए, हम जो आज क्वेश्चन करने वाले हैं network security के करने वाले हैं और एक इम्पोर्टेंट अनाउंसमेंट मैं करने वाला हूँ आज। सुनिए कि जिस तरीके से आपका रेस्पॉन्स आ रहा है अच्छा स्टूडेंट्स का, वो कह रहे हैं कि सर क्वेश्चंस पुट करते रहिए और स्टूडेंट बोल रहे हैं मुझे टेस्ट सीरीज भी निकालने के लिए। तो मैं आज ये अनाउंसमेंट करना चाहता हूँ कि मैं आपके लिए बहुत जल्दी टेस्ट सीरीज़ भी लाने वाला हूँ। ओके, और बहुत ही ज़्यादा कम रेट की होगी वो, कम रेट की होगी वो, ताकि कोई भी आराम से उसको अफोर्ड कर सके और अच्छे क्वेश्चंस आएंगे टेस्ट सीरीज़ के अंदर जो आपके एग्ज़ाम के अंदर आते हैं। ओके, तो जिस तरीके से मैं क्वेश्चन फ्रेम कर रहा हूँ आपको पता चल ही गया होगा कि मेरा जो पूरा फोकस रहता है वो एग्ज़ाम ओरिएंटेड रहते हैं सारे के सारे क्वेश्चंस, ठीक है ना। चलिए क्वेश्चन देखते हैं। फर्स्ट क्वेश्चन देखिए, after a message is encrypted it is called. जब मैसेज एनक्रिप्टेड हो जाता है तो उसे हम क्या बोलते हैं? तो देखिए थोड़ा सा समझने की कोशिश करते हैं। हमने अब network security चालू की है। तो देखिए एक सेंडर है राम, मतलब एक दोस्त है राम और उसका एक दोस्त है श्याम। राम और श्याम के आपस के अंदर दोस्त है, ठीक है। राम ने एक मैसेज सेंड किया श्याम को, तो देखिए किस तरीके से क्या होता है। राम ने मैसेज किया प्लेन टेक्स्ट के अंदर, ओके, और यहाँ पर वो मैसेज क्या हो गया, एनक्रिप्ट। और जब मैसेज एनक्रिप्ट हो जाता है तो उसको हम क्या बोलते हैं, साइफर टेक्स्ट, सीफर टेक्स्ट ना, C I P H E R text. और ये मैसेज कहाँ ट्रैवल कर रहा है, किसी नेटवर्क के ऊपर। और जब वो रिसीवर के पास पहुँचेगा तो उसे उस मैसेज को वापस डिक्रिप्ट करने की ज़रूरत पड़ेगी, ठीक है। और डिक्रिप्ट होने के बाद वो मैसेज वापस कौन से टेक्स्ट के अंदर आ जाएगा, प्लेन टेक्स्ट, और किसे डिलीवर हो जाएगा, श्याम को, ठीक है। तो देखिए राम ने मैसेज किया श्याम को, इसने प्लेन टेक्स्ट के अंदर भेजा और रिसीव भी किसके अंदर हुआ, प्लेन टेक्स्ट के अंदर। और अगर वो मैसेज प्लेन टेक्स्ट से एनक्रिप्शन करते हैं हम, एनक्रिप्शन का अगर यूज़ करते हैं तो उसे हम क्या बोलते हैं, सिफर टेक्स्ट।
देखिए प्लेन टेक्स्ट वो मैसेज होता है जो एक्चुअल मैसेज आप भेज रहे हैं। सिफर टेक्स्ट वो मैसेज होता है जो कन्वर्टेड मैसेज कन्वर्ट हो जाता है। ओके, और एनक्रिप्शन किसे कहते हैं? Process of converting plain text to cipher text, उसे हम क्या करते हैं? एनक्रिप्शन। और process of converting cipher text to plain text, इस प्रोसेस को हम क्या बोलते हैं? डिक्रिप्शन। एनक्रिप्शन प्लेन टेक्स्ट को सिफर टेक्स्ट में किया, डिक्रिप्शन सिफर टेक्स्ट को प्लेन टेक्स्ट के अंदर किया। इतनी बात समझ में आई आपको? चलिए अब हम थोड़ा समझने की कोशिश करते हैं। देखिए प्लेन टेक्स्ट मीन समझिए, राम ने श्याम को किया था हेलो और ये मैसेज क्या ट्रैवल हो रहा है नेटवर्क के ऊपर। तो देखिए ड्यूरिंग ट्रैवलिंग बहुत सारे आपके इंट्रूडर रहते हैं, बहुत सारे हैकर रहते हैं, वो आपके क्या करते हैं, मैसेज पढ़ सकते हैं। ओके, अब आप बोलोगे कि भाई मेरा मैसेज पढ़ लेगा तो क्या हो जाएगा। अब ये सिर्फ आपकी बात नहीं है, ओवर द नेटवर्क जैसे आर्मी है, आर्मी के मैसेजेस बहुत ज़्यादा कॉन्फिडेंशियल होते हैं, वहाँ पे सीक्रेट कोड्स होते हैं, बहुत इंपॉर्टेंट फॉर्मूलाज वो आपस में शेयर करते हैं, डील्स शेयर करते हैं। तो वो मैसेज कहीं कोई अगर टेररिस्ट पढ़ सकता है या कोई आउटसाइड पर्सन पढ़ सकता है तो हो सकता है कि हमारे आर्मी वालों को खतरा भी हो सकता है। आई बात समझ में? तो मैसेज इतना आराम से कोई पढ़ना नहीं चाहिए और हो सके ज़रूरत तो मैसेज को क्या कर देना चाहिए, एनक्रिप्ट कर देना चाहिए। तो एनक्रिप्शन के अंदर क्या होता है, देखिए प्लेन टेक्स्ट में मैसेज भेजा हेलो, एनक्रिप्शन मेथड क्या करता है, ये मैसेज लिख लिया मैंने हेलो, इसको क्या कर देगा, एनक्रिप्ट कर देगा। मान लीजिए इस एच को परसेंटेज फॉर्म में लिखा, इस ई को डॉलर में कन्वर्ट कर दिया, इस एल को वन में कर दिया, इस एल को वन में कर दिया, जो ओ है उसको हैश में कन्वर्ट कर दिया। अब बताओ आप मेरे को, हैकर इस मैसेज को आराम से पढ़ पाएगा या इस मैसेज को आराम से पढ़ पाएगा? ऑब्वियस सी बात है, प्लेन टेक्स्ट को मैसेज आराम से पढ़ सकता है, पर एनक्रिप्टेड जो टेक्स्ट है उसको मैसेज आराम से नहीं पढ़ सकता। उसको ये पता ही नहीं चलेगा कि भाई उसने मैसेज क्या पढ़ेगा, अगर वो बाई चांस मैसेज उसके पास आ भी जाता है। ठीक है, तो हम क्या करना चाहते हैं, एक ओवरऑल सिक्योरिटी नेटवर्क के ऊपर सिक्योरिटी प्रोवाइड करना चाहते हैं। अब मान लीजिए आपने क्रेडिट कार्ड के पासवर्ड डाले, सॉरी डेबिट कार्ड के आपने पासवर्ड एंटर किए, ठीक है, और अगर वो मैसेज वो मैसेज प्लेन टेक्स्ट के अंदर गया तो यार आपके पासवर्ड तो कोई भी चुरा लेगा, और अगली बार जब आप भी एक्सेस करोगे तो उस पासवर्ड का यूज़ करके हैकर आपका खाता खाली कर देगा। तो इस तरीके से नहीं होना चाहिए। तो ओवरऑल सिक्योरिटी मैनेज के लिए हम क्या यूज़ करते हैं, एनक्रिप्शन टेक्निक का यूज़ करते हैं। आई बात समझ में? और ये एनक्रिप्शन, डिक्रिप्शन, ये सारी चीज़ें हम किसके अंदर पढ़ते हैं, जो बड़ा टॉपिक है वो है क्रिप्टोग्राफी टेक्निक्स। क्या होता है? क्रिप्टोग्राफी टेक्निक। तो चलिए मेरे ख्याल से आपको थोड़ा बहुत आइडिया हुआ होगा network security के अंदर हम क्या पढ़ने वाले हैं। क्वेश्चन देखिए, after message is encrypted it is called. तो देखिए मैसेज प्लेन टेक्स्ट में था, उसको एनक्रिप्ट कर दिया, तो उसको हम क्या बोल रहे हैं, cipher text. Plain text, cipher text, cryptography, D none. तो उसको हम क्या बोलेंगे, सिफर टेक्स्ट। क्रिप्टोग्राफी टेक्निक है जो ओवरऑल सारी चीज़ें हमें प्रोवाइड करती है।
हम्म चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन को हम देखने की कोशिश करते हैं। Process of converting plain text to cipher text. Plain text को अगर हम सिफर टेक्स्ट में कन्वर्ट करेंगे तो मैंने अभी बताया था उस प्रोसेस को हम क्या बोलते हैं, एनक्रिप्शन। क्या बोलते हैं, एनक्रिप्शन। ओके, और अगर हम सिफर टेक्स्ट को प्लेन टेक्स्ट में कन्वर्ट करेंगे तो उसे हम क्या बोलते हैं, डिक्रिप्शन। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, थर्ड, मेलिशियस सॉफ्टवेयर मीन्स। अब मेलिशियस सॉफ्टवेयर का क्या मतलब है? देखिए जब आप Network Security पढ़ेंगे तो आपके पास बहुत सारी बारी मेलिशियस नाम आएगा। तो मेलिशियस का मतलब क्या है? Legal software, illegal software, good software और नन। तो देखिए सबसे पहली बात, ये लीगल सॉफ्टवेयर नहीं होता है और ये गुड सॉफ्टवेयर भी नहीं होता है। मेलिशियस सॉफ्टवेयर होता है वो क्या होता है, इलीगल सॉफ्टवेयर होता है, ठीक है ना, लीगल नहीं होता। उसके अंदर जो सॉफ्टवेयर यूज़ किया जाता है वो क्या कर रहा था, उसके जो सॉफ्टवेयर यूज़ किया जाता है वो सॉफ्टवेयर क्या कर सकता है, आपके सिस्टम को हैक कर सकता है, ठीक है। अच्छे इंटेंशन से नहीं बनाया गया होता वो सॉफ्टवेयर, इसलिए हम उसे क्या बोलते हैं, मेलिशियस सॉफ्टवेयर। वो आपके सिस्टम को इन्फेक्ट कर सकता है। नेक्स्ट देखिए fourth, intruder can be anyone who has good intention, B anyone who has malicious intention, C both और डी। तो देखिए ऊपर वाले फिगर के अंदर आ जाते हैं <clears throat> वापस। तो देखिए <clears throat> ये आपका क्या है, नेटवर्क। इस नेटवर्क के ऊपर क्या है, सिफर टेक्स्ट। हमेशा जो आपका मैसेज आएगा वो नेटवर्क के क्रॉस करके ही जाएगा ना, तो वहाँ पे जो मैसेज होगा वो क्या होगा, आपके सिफर टेक्स्ट के फॉर्मेट के अंदर होगा। तो देखिए ओवर द नेटवर्क यहाँ पर क्या आ सकते हैं, इंट्रूडर। इंट्रूडर, ठीक है। इंट्रूडर क्या होते हैं, वो पर्सन होते हैं जो आपके सिस्टम को हैक करना चाहते हैं। जो अनऑथराइज पर्सन होते हैं वो आपके सिस्टम को, computer को, नेटवर्क को डैमेज कर सकते हैं। डैमेज मतलब ऐसा नहीं पत्थर फेंक के आपके सिस्टम को तोड़ दे, ऐसा नहीं है। डैमेज मतलब आपका जो डेटा है वो चुरा सकते हैं, आपकी जो सेंसिटिव इंफॉर्मेशन है वो ओवर द एक्सप्लॉइट कर सकते हैं। मतलब आपके कोई पर्सनल मैसेजेस है, फोटोज़ है, वो कहीं पे भी आप सोशल मीडिया पे डाल सकते हैं। आई बात समझ में? तो आ, आपका सिस्टम के अंदर वो अनऑथराइज एक्सेस कर सकते हैं, आपके प्राइवेट मैसेज को पढ़ सकते हैं और उनका दुरुपयोग भी कर सकते हैं। तो उसे हम क्या बोलते हैं, इंट्रूडर। चलिए वापस आते हैं क्वेश्चन के ऊपर। इंट्रूडर कैन बी, इंट्रूडर क्या हो सकता है?
Anyone who has a good intention, anyone who has a malicious intention, both और नन। तो इंट्रूडर क्या होगा, जिसके इंटेंशन क्या होंगे, खराब हो गए। इसका मतलब क्या, उसकी नीयत क्या होगी। देखिए मेलिशियस इंटेंशन का मतलब क्या है, उसकी नीयत क्या होगी, खराब। जो खराब नीयत से काम करेगा है ना, उसे हम क्या बोलेंगे, इंट्रूडर बोलेंगे। ओके, इंट्रूडर जो बीच के अंदर इंट्रूड करता है, रास्ते के अंदर आके आपको रोक देगा और आपके जो डेटा है उसके साथ छेड़छाड़ करेगा, उसको हम अटैकर भी बोलते हैं, हैकर भी बोलते हैं। आगे आ रहे हैं हम धीरे धीरे, ठीक है। Attackers may use dash attacks, active, passive, both और नन। तो देखिए जब वो इंट्रूडर ओवर द नेटवर्क आपके डेटा को कहीं भी एक्सेस कर सकते हैं, ठीक है, तो वो दो तरह के अटैक यूज़ करते हैं। एक तो होता है एक्टिव अटैक और दूसरा क्या होता है आपका, ऐसे आप याद रखिए, एक होता है पैसिव अटैक और एक होता है आपके एक्टिव अटैक। ये ध्यान रखना है, ऐसे क्वेश्चन आता है। एक्टिव, पैसिव अटैक के अंदर क्या होगा, देखिए पैसिव अटैक के अंदर attacker can only see the data, can not change the content of the data. Passive attack के अंदर क्या होगा, ये आपका जो मैसेज है उसको ये सिर्फ देख सकता है, क्या कर सकता है, देख सकता है, पर ये आपका मैसेज है उसको देख सकता है, पर इसके कंटेंट को चेंज नहीं कर सकता है। एक्टिव अटैक के अंदर क्या होगा, ये मैसेज है तो उसको देख तो सकता ही है और क्या कर सकता है, उसके कंटेंट को भी क्या कर सकता है, चेंज कर सकता है। तो दो तरह के अटैक पॉसिबल है, पैसिव अटैक और एक्टिव अटैक। अब पैसिव अटैक के अंदर फर्दर कैटेगराइजेशन है, जिसका फर्स्ट पॉइंट है release of message content, release of message content. और इसका जो सेकेंड पॉइंट है वो है आपके ट्रैफिक एनालिसिस, ट्रैफिक एनालिसिस। और एक्टिव अटैक की बात करें तो इसके चार पॉइंट है। ओके, सबसे पहला है masquerade, M A S Q U E R E D. Second वाला है रिप्ले। थर्ड है इसके अंदर आपके पास मॉडिफिकेशन ऑफ मैसेज। और इसके अंदर लास्ट वाला जो आपके पास पॉइंट है वो है आपका डिनाइल ऑफ सर्विसेज। ठीक है, तो आपको क्या करना है, पैसिव अटैक के अंदर ये दोनों पॉइंट याद रखने हैं, एक्टिव अटैक के अंदर चारों पॉइंट याद रखने हैं। चलिए अब हम बढ़ते हैं क्वेश्चन की ओर, तो आपको ज़्यादा समझ में आएगा किस तरह से क्वेश्चन पूछेंगे। देखिए release of message content, first question देखिए, release of message content is a dash attack, active, passive, both और नन। तो आपको ध्यान रखना है रिलीज ऑफ मैसेज कंटेंट है वो पैसिव अटैक के। ओके, इस तरह सीधे क्वेश्चन आएंगे।
Masquerade is active, passive, both और नन। तो आपका मास्करेड जो अटैक है वो एक्टिव अटैक है। Denial of services is denial of services है वो आपकी एक्टिव अटैक है। Which of the following is not active. अब आपको इनमें से बताना है एक्टिव अटैक कौन सा नहीं है। तो रिप्ले एक्टिव अटैक है, yes. Modification of message active attack है, yes. Traffic analysis active attack है, तो आप पीछे अगर जाके देखेंगे तो ये वाला जो अटैक है वो क्या है, पैसिव अटैक है। ठीक है, ये आपका एक्टिव अटैक है, ये भी एक्टिव अटैक है, और ट्रैफिक एनालिसिस पैसिव अटैक है। ट्रैफिक एनालिसिस के दो अटैक है, रिलीज ऑफ मैसेज कंटेंट और ट्रैफिक एनालिसिस पैसिव अटैक के अंदर। चलिए क्वेश्चन देखिए नेक्स्ट क्या है, Ram sends message to Shyam. Ram किसे मैसेज भेज रहा है, श्याम को। Raghu reads the reads the content from Ram to Ravi, type of attack is. अब आपको क्या करना है, इसके स्पेसिफिकेशन के बारे में पूछा है। तो देखिए क्या कहना चाह रहा है, ये राम है और ये श्याम है। राम और श्याम मैंने क्या बताया था, दोनों दोस्त है। ठीक है, और राम ने क्या किया, मैसेज भेजा श्याम को इस तरीके से ओवर द इंटरनेट। यहाँ बीच में क्या है आपका इंटरनेट, ठीक है, या आप बोल सकते हो नेटवर्क। ठीक है, तो इन दोनों के बीच में एक तीसरा आदमी बैठा है जो है इंट्रूडर, और उसका नाम इन्होंने क्या बताया, रघु। ठीक है, Ram sends message to Shyam, Raghu reads the content from Ram to Ravi. ये क्या बोल रहा है, जो रघु है इसने क्या किया, इस मैसेज को, इसने जो मैसेज भेजा ना वो यहाँ बीच के अंदर ही बाईपास किया और इस मैसेज को पढ़ा। तो ये ध्यान रखना है क्या बोल रहा है, रीड द कंटेंट। किसका कंटेंट पढ़ा, जो मैसेज राम ने भेजा। तो इस तरह के अटैक को हम क्या बोलेंगे, तो इस तरह का अटैक जब भी होगा उसे हम क्या बोलेंगे, रिलीज ऑफ मैसेज कंटेंट। क्या बोलेंगे, रिलीज ऑफ मैसेज कंटेंट। यहाँ से मैसेज गया और रिलीज होके कहाँ चला गया वो, रघु के पास। रघु के पास नहीं गया, एक्चुअली भेजा तो श्याम के पास, पर रघु ने बीच ने उस मैसेज को पढ़ लिया। तो इस तरह का अटैक को हम क्या बोलेंगे, release of message content. Next question देखिए, Ram sends message to Shyam. Ram ने श्याम को मैसेज सेंड किया। Raghu observe the pattern of the message from Ram to Ravi, type of attack is. तो देखिए समझने की कोशिश कीजिए क्या कह रहा है। राम ने रघु को मैसेज किया, मैसेज किया। अब इस बार क्या किया, रघु ने क्या किया, observe the pattern of message.
इसने क्या किया, जो मैसेज आया था, देखिए पहले वाला मैसेज प्लेन टेक्स्ट के अंदर था तो रघु ने उसको क्या कर दिया, पढ़ लिया। अब वाला जो मैसेज है वो प्लेन टेक्स्ट के अंदर नहीं है, तो वो किसके अंदर है आपका, एनक्रिप्शन, एनक्रिप्टेड के अंदर, एनक्रिप्टेड मैसेज है, ओके, सिफर टेक्स्ट फॉर्म के अंदर है। तो अब वो डायरेक्ट मैसेज पढ़ तो नहीं सकता, तो उसने क्या किया, उसके पैटर्न, जो मैसेज के अंदर जो पैटर्न था उसको ऑब्जर्व किया। तो इस टेक्निक को हम क्या बोलते हैं, ट्रैफिक एनालिसिस। जो ट्रैफिक आ रहा है भाई, क्या आ रहा है, बिट्स आ रहे हैं ना, डाटा आ रहे हैं भाई, मैसेज के अंदर क्या आएंगे आपके, one zero one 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 zero one, ये आएंगे ना। तो इस ट्रैफिक को क्या कर रहा है वो एनालाइज कर रहा है, और इस ट्रैफिक से रघु समझने की कोशिश कर रहा है कि आखिर राम ने श्याम को क्या मैसेज भेजा। आई बात समझ में, राम ने श्याम को क्या मैसेज भेजा, क्योंकि एनक्रिप्टेड मैसेज है, तो रघु उस ट्राफ जो पैटर्न है उसे ऑब्जर्व करने की कोशिश कर रहा है कि क्या मैसेज भेजा। तो इस तरह का जो अटैक है उसे हम क्या बोलते हैं, ट्रैफिक एनालिसिस। और ये अटैक किस तरह का है, पैसिव अटैक। तो हमेशा ध्यान रखना है, पैसिव अटैक के अंदर मैसेज को सिर्फ रीड किया जा सकता है या ऑब्जर्व किया जा सकता है, उस पर मॉडिफिकेशन नहीं किया जा सकता। चलिए नेक्स्ट चलते हैं। मेरे ख्याल से समझ में आया होगा आपको। अगर यहाँ पे मैसेज रीड कर रहा है रघु तो वो कहलाएगा आपका रिलीज ऑफ मैसेज कंटेंट, और अगर यहाँ पे वो ऑब्जर्व कर रहा है तो वो कहलाएगा आपका ट्रैफिक एनालिसिस। ये जो वर्डिंग है उसके ऊपर ध्यान देना है, सीधा वर्डिंग से ही क्वेश्चन आता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, Ram sends message to Shyam, Raghu capture the message and later send to Ravi, type of attack. तो आपको ये ध्यान रखना है। देखिए वापस ये राम है और ये आपके पास क्या है, श्याम, उसका दोस्त। और राम श्याम को मैसेज भेजा, पर बीच में एक इंट्रूडर बैठा है जिसका नाम क्या है, रघु। इसका क्या नाम है, रघु। ठीक है, देखिए क्या है। हम्म, तो इस बार इसने क्या किया, राम ने श्याम को मैसेज भेजा। राम ने क्या भेजा, श्याम को मैसेज, पर बीच में किसने ले लिया उस मैसेज को, रघु ने। और रघु ने मैसेज लेने के बाद उसको आराम से पढ़ा। देखिए Raghu capture the message and later send to Ravi, और उसके बाद उस मैसेज को किसे भेज दिया, श्याम को। तो इस तरह के अटैक को हम क्या बोलते हैं, रीप्ले अटैक। क्या बोलते हैं, रीप्ले अटैक। देखिए ऊपर वाले और इस वाले के अंदर क्या डिफरेंस है। यहाँ पर जो पहले मैसेज भेजा था राम ने श्याम को, तो मैसेज रघु ने बीच में ही ले लिया, इसने आगे फॉरवर्ड ही नहीं किया। समझ में आई ना बात। जो मैसेज आया था रघु के पास, रघु ने ही ले लिया और उसने फॉरवर्ड नहीं किया। और इसके अंदर क्या हो गया, रिप्ले के अंदर इसने मैसेज लिया, उसको कैप्चर किया और फिर किसे सेंड कर दिया, श्याम को। उसने मैसेज क्या कर लिया, कैप्चर कर लिया। टर्म्स के ऊपर आपको ध्यान देना है, इसी से आपके डायरेक्ट क्वेश्चंस आएंगे एग्जाम के अंदर। चलिए नेक्स्ट देखिए, Ram sends message to Shyam, Raghu modifies message and send to Ravi. इस बार क्या किया, राम ने क्या मैसेज भेजा श्याम को, पर रघु ने उस मैसेज को ले लिया और उस बार उसने क्या किया, मैसेज को क्या कर दिया, मॉडिफाई कर दिया, मैसेज को चेंज कर दिया। जहाँ पे हेलो लिखा होता है उसने हेलो की जगह बाय लिख के भेज दिया। तो इस अटैक को हम क्या बोलते हैं, मॉडिफिकेशन ऑफ मैसेज। क्या बोलते हैं, मॉडिफिकेशन ऑफ मैसेज। अगर मैसेज मॉडिफाई कर दिया तो मॉडिफिकेशन ऑफ मैसेज के अंदर आता है। और ये किस तरह का अटैक है, एक्टिव अटैक। रिप्ले अटैक भी कौन सा है, active, active attack. Okay, next question देखिए। Ram and Shyam connect to a network. Intruder Raghu send a message to Ravi. Hmm, intruder Raghu send a message to Ravi. Message from Raghu appears to be from Ram. यहाँ पे रवि नहीं है, यहाँ पे श्याम है ना, क्या है यहाँ पे श्याम। तो क्या कह रहा है इस बार, राम और श्याम दोनों क्या एक नेटवर्क के अंदर कनेक्टेड है, और ये आपके रघु भाई साहब, ठीक है। और intruder Raghu sent a message to Shyam. इस बार क्या किया, राम ने कोई मैसेज भेजा नहीं और रघु ने क्या किया, अपनी तरफ से एक मैसेज बना के श्याम को भेज दिया। और श्याम को क्या लगा, वो मैसेज किसने भेजा, राम ने। तो इस तरह के अटैक को हम क्या बोलते हैं, मास्करेड। मास्करेड मतलब इसने एक मुखौटा लगा लिया, मास्क लगा लिया अपने चेहरे के ऊपर, और ये कह रहा है कि भाई मैं ही राम हूँ। और उस ये क्या कर रहा है, श्याम से चैटिंग कर रहा है। किस क्या बन के, राम बन के, रघु राम बन के श्याम से चैटिंग कर रहा है या मैसेज भेज रहा है। तो इस तरह के अटैक को हम क्या बोलेंगे, मास्करेड। मेरे ख्याल से सभी के अंदर आपको डिफरेंस समझ में आ रहा होगा, कौन से अटैक के अंदर क्या डिफरेंस है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट के अंदर हम चलते हैं। नेक्स्ट, तो प्लीज़ अगर आपको लग रहा है कि थोड़ी बहुत मैं मेहनत कर रहा हूँ और आपके लिए कुछ फ़ायदा हो रहा है तो प्लीज़ लाइक ज़रूर करें। अपने दोस्तों को, अपने, अपने जितने भी व्हाट्सएप ग्रुप पे, आपके टेलीग्राम ग्रुप पे और जहाँ पे भी आप इंस्टाग्राम जहाँ पे भी रहते हैं, ज़रूर शेयर करें। If an attacker sent millions of request to a server to put system down और टू क्रैश सिस्टम is called, उसको हम क्या बोलते हैं, डिनाइल ऑफ सर्विसेज। ये फोर टाइप ऑफ, अ, अटैक है जो किसके अंदर है, एक्टिव अटैक के अंदर। तो देखिए डिनाइल ऑफ सर्विसेज के अंदर क्या होता है, देखिए जब भी आपने देखा होगा क्या होता है, जैसे आपने जो फॉर्म भरते हो आपके एग्ज़ाम का, और जब भी लास्ट डेट होगी तो आपको पता है कि सर्वर डाउन हो जाता है। क्यों हो जाता है? मान लीजिए सर्वर की कैपेसिटी है सौ रिक्वेस्ट हैंडल करने की पर मिनट, एक मिनट में कितनी हैंडल कर सकता है ये पर मिनट। पर लास्ट वाले दिन के अंदर क्या होता है कि स्टूडेंट ज़रूरत से ज़्यादा पहले तो फॉर्म भरते नहीं है और बाद में रिक्वेस्ट करते रहते हैं, मतलब एक्सेस करते रहते हैं उस वेबसाइट को, तो ये लिमिट क्या हो जाती है, क्रॉस हो जाती है। उसके पास जो रिक्वेस्ट आती है एक फॉर्म भराने की, उसके मान लीजिए उसके पास 500 रिक्वेस्ट पर मिनट आ रही है। अब बताओ ये सर्वर कैसे हैंडल करेगा? तो उस कारण से क्या होता है, ये सर्वर सौ को फुलफिल करता है, फिर नेक्स्ट सौ को लेता है, लेता है, लेता है, पर वो सबकी फुलफिल नहीं कर पाता। इसके कारण क्या हो जाता है, ये डाउन हो जाता है। डाउन हो जाता है मतलब जितने इसके पास रिसोर्स है उससे ज़्यादा इसके पास प्रोग्राम आ गई या रिक्वेस्ट आ गई, उस केस के अंदर ये सबको हैंडल नहीं कर पाता, इसको सांस लेने का भी टाइम नहीं मिलता है। आई बात समझ में? तो उसी प्रकार क्या होता है, हैकर्स क्या करते हैं, जो इंट्रूडर होते हैं, मान लीजिए कि भाई आपकी आपकी एक अच्छी ऑर्गेनाइजेशन है और वेबसाइट है, ठीक है, और मान लीजिए आपका कोई शुभचिंतक है, शुभचिंतक मतलब एनिमी, दुश्मन, और वो क्या करना चाहता है कि आप, वो चाहता है कि आपका जो सर्वर है वो पूरी तरह से डाउन हो जाए। तो वो क्या करता है, आपके सर्वर के ऊपर फेक रिक्वेस्ट भेजता है। Fake request, fake fake request, fake request मतलब वो क्या करता है, अपने computer है वहाँ पे क्या करता है, एक सॉफ्टवेयर लगाता है, एक लूपिंग सॉफ्टवेयर लगाता है। वो क्या करता है, ऑटो इनपुट करता रहता है। जो जैसे आपका एग्जाम का फॉर्म है तो ऑटोमेटिक उस फॉर्म को भरता रहेगा और रिक्वेस्ट भेजता रहेगा, फॉर्म को भरता रहेगा, रिक्वेस्ट भेजता रहेगा, फॉर्म को भरता रहेगा, रिक्वेस्ट भेजता रहेगा। रिक्वेस्ट भेजना मतलब फॉर्म जा रहा है किसके पास, सर्वर के पास, वो सर्वर उसको प्रोसेस तो करेगा ही। तो इसी प्रकार क्या होता है कि जो अटैकर होते हैं वो किसी भी वेबसाइट को क्रैश कैसे करते हैं, सर्वर को डाउन कैसे करते हैं, वो क्या करते हैं, बहुत सारे रिक्वेस्ट को जनरेट कर देते हैं, बहुत सारे एक साथ रिक्वेस्ट जनरेट करते हैं और वो फिर सर्वर के पास जाती है और सर्वर क्या करता है, उसको हैंडल नहीं कर पाता है, जिसके कारण क्या होता है, आपका सर्वर डाउन हो जाता है और कई बार आपका सर्वर क्रैश भी हो जाता है। आई बात समझ में? तो इस तरह की सर्विस को हम क्या करते हैं, डिनाइल ऑफ सर्विसेज। तो देखिए हैकर ने जो सर्विसेज भेजी थी वो तो क्या थी, सारी की सारी फेक थी या इलीगल थी। अब इस केस के अंदर क्या हो गया कि एक यूज़र ऐसा आ गया जिसको सही में आपके सर्वर की ज़रूरत थी, यानी मतलब इसको फॉर्म बना है सही में है, और अब वो क्या कर रहा है, आपके सर्वर को एक्सेस कर रहा है, फॉर्म भरा है, पर इसको फॉर्म नहीं भर पा रहा है क्योंकि सर्वर पहले से डाउन है। तो ये क्या कर रहा है, आपका सर्वर क्या कर रहा है, डिनाई कर रहा है। क्या कर रहा है, डिनाई कर रहा है। ये सर्विस सर्वर सर्विस देने से डिनाई कर रहा है, इसलिए इस अटैक का नाम है डिनाइल ऑफ सर्विसेज। सर्वर क्या कहता है, सर्विस देने से मना कर रहा है कि भाई मेरे पास अभी टाइम नहीं है, आप बाद में करना आना, तो डिनाई कर रहा है। जबकि कारण क्या था, हैकर ने उस पूरे के पूरे क्या कर दिया, सर्वर को रिक्वेस्ट भेज भेज के जाम कर दिया। आई बात समझ में? तो आप बताइए इस चीज़ का सोल्यूशन क्या है?
देखिए इस चीज़ का सॉल्यूशन जो है आप क्या कर सकते हैं, आपके वेबसाइट के फ्रंट पैनल के ऊपर किसका यूज़ कर सकते हैं, कैप्चा का। अब कैप्चा क्या होता है, देखिए आप लॉगिन करते हैं तो आपने कई बार देखा होगा ऐसे नंबर लिखा होता है वन थ्री फोर फाइव सिक्स, और आपको बोलते हैं कि जो नीचे टेक्स्ट बॉक्स है उसके अंदर आप उसको एंटर कीजिए। तो आपको कभी लगता नहीं कि भाई ये नंबर एंटर क्यों करा रहे हैं, भाई इसका कोई कैलकुलेशन है नहीं, तो कि एंटर करने से क्या मतलब। एक्चुअली इसका रीज़न यह है कि जो रोबोट होते हैं, अब मैं रोबोट यहाँ कह रहा हूँ सॉफ्टवेयर्स को जो इलीगल रूप से रिक्वेस्ट भेज रहे थे किसी सर्वर को एक्सप्लॉइट करने के लिए, उनको हम रोबोट्स बोलते हैं, ठीक है। रोबोट्स मीन्स आप सॉफ्टवेयर मान के चलिए। तो जो रोबोट्स है वो क्या करते हैं, इमेज को पढ़ नहीं पाते हैं। ये इमेज को देख तो लेंगे पर इमेज के अंदर क्या टेक्स्ट लिखा उसको पढ़ नहीं पाते हैं। उस केस के अंदर क्या होगा कि जब भी एक बार फॉर्म सबमिट होगा तो सबसे पहले हैकर को क्या करना पड़ेगा, एक कैप्चा डालना पड़ेगा। और कैप्चा कौन डाल सकता है, इंसान डाल सकता है। वही रोबोट ये टेक्स्ट भर ही नहीं पाएगा, जब मैंडेटरी कंडीशन फुलफिल कर ही नहीं पाएगा तो फॉर्म सबमिट होगा ही नहीं। फॉर्म सबमिट होगा ही नहीं तो इलीगल या फेक रिक्वेस्ट सर्वर के पास जाएगी नहीं, नहीं जाएगी तो ऑब्वियसली बात है आपका सर्वर डाउन होगा ही नहीं और सर्वर आपको डिनाइल ऑफ सर्विसेज करेगा ही नहीं, मना करेगा ही नहीं सर्विस देने के लिए। तो इसका जो सोल्यूशन है वो क्या है, कैप्चा। इसलिए हम वेबसाइट के अंदर किसका यूज़ करते हैं, कैप्चा का यूज़ करते हैं अपनी साइट को इलीगल या फेक जो रिक्वेस्ट है बचाने के लिए। ओके, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। The assurance that communicating entity is one that it claims to be. ये कहना क्या चाह रहा है यहाँ पे, ये बोल रहा है कि इसकी क्या गारंटी है। देखिए ये क्या कहना चाह रहा है, एक ये सेंडर है और ये रिसीवर है, ये दोनों आप सेंडर रिसीवर को मैसेज भेज रहा है और रिसीवर सेंडर से मैसेज ले रहा है। तो ये बोल रहा है कि ये कैसे क्लेम करेंगे कि जो सेंडर ने जो मैसेज भेजा है रिसीवर को वो सेंडर ने ही भेजा है, और रिसीवर के पास जो मैसेज आया है वो सेंडर ने ही भेजा है, और जो सेंडर ने जो मैसेज भेजा है वो रिसीवर के पास ही गया है। देखिए आपको समझ में आया कि नहीं आया। मैं ये कहना चाह रहा हूँ कि दो अलग अलग दूरी पे बैठे सौ किलोमीटर की, राम और श्याम। श्याम के पास कोई मैसेज आया राम के नाम से, तो वो कैसे बिलीव करेगा कि वो मैसेज राम ने ही भेजा, किसी बीच के इंट्रूडर ने नहीं भेजा। सेम केस हो जाएगा श्याम का भी कि भाई श्याम ने जो मैसेज भेजा है वो राम के पास ही गया है, किसी बीच में इंट्रूडर के पास नहीं गया है। तो ये कैसे क्लेम होगा, ये कैसे पता चलेगा? तो इसको हम क्या बोलते हैं, इस तरह का जो भी होता है उसको हम क्या बोलते हैं, authentication. The assurance that communicating entity is one that it claims to be. Communicating entity में सेंडर और रिसीवर, और जो ये क्लेम कर रहे हैं, क्या क्लेम कर रहे हैं, सेंडर बोल रहा है भाई मैं सेंडर हूँ और रिसीवर बोल रहा है मैं रिसीवर हूँ। तो इसको हम क्या बोलते हैं, ऑथेंटिकेशन।
अगर आपको नेटवर्क के अंदर डेटा ट्रैवल करना है तो आपके पास ऑथेंटिकेशन होना बहुत ज़रूरी है। आई बात समझ में? चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन अब हम देखते हैं, ये क्या कहना चाहता है। The assurance that the data received is exactly as sent by authorised entity. अब सेंडर ने डेटा सेंड कर दिया, रिसीवर के पास डेटा मिल गया, ठीक है। अब इसकी क्या एश्योरिटी कि भाई सेंडर ने भेजा था हेलो, वो का वही राम, वो ही का वही रिसीवर को मिला। तो इसलिए जो भी आप डेटा सेंड करो, डेटा इंटीग्रिटी मेंटेन करना बहुत ज़रूरी है। अगर आपको डेटा कम्युनिकेट करना है तो over the network data integrity maintain करना बहुत ज़रूरी है। मैसेज के अंदर ऑथेंटिकेशन बहुत ज़रूरी है, ऑथोराइजेशन बहुत ज़रूरी है, मैसेज डेटा इंटीग्रिटी बहुत ज़रूरी है। नेक्स्ट देखिए, the protection of data from unauthorised disclosure. तो आपने जो डेटा भेजा है वो कोई और ना पढ़ ले, तो प्रोटेक्शन होना बहुत ज़रूरी है। उसे हम क्या बोलेंगे? डेटा कॉन्फिडेंशियलिटी। क्या बोलेंगे? डेटा कॉन्फिडेंशियलिटी। समझ में आई बात? सबसे पहले सेंडर क्लेम करा मैं सेंडर हूँ, रिसीवर क्लेम करा मैं रिसीवर हूँ, इसको हम क्या बोलेंगे? ऑथेंटिकेशन। फिर जो मैसेज भेजा वो का वही है एग्जैक्टली जो सेंडर ने भेजा, उसे हम क्या बोलेंगे? डेटा इंटीग्रिटी। फिर मैसेज के अंदर जो डेटा है वो प्रोटेक्टेड है, उसे हम क्या बोलेंगे? Data confidentiality. नेक्स्ट देखिए 19, sender should not deny sending and receiver should not deny receiving of message. Sender मना नहीं कर सकता कि भाई मैसेज नहीं भेजूंगा, और रिसीवर मना नहीं कर सकता कि मैसेज नहीं लूंगा। इसे हम क्या बोलते हैं? नॉन रेप्यूडिएशन। ये क्वेश्चन आ चुका है एग्जाम के अंदर कई बार। इस, इनकी टर्म्स ऐसी होती है कि आपको वहाँ पे कुछ अंदाजा भी नहीं लगा पाते हो आप। तो नॉन रेपुटेशन का मतलब सेंडर मना नहीं कर सकता कि मैसेज सेंड करूँ, रिसीवर मना नहीं कर सकता कि मैसेज रिसीव करूँ, ठीक है। चलिए नेक्स्ट देखिए, dash is a term for any software that is a malicious intent. ऐसा सॉफ्टवेयर जिसकी नीयत खराब हो, उसे हम क्या बोलेंगे? मालवेयर। क्या बोलेंगे? मालवेयर। फर्मवेयर क्या होता है? फर्मवेयर होता है जैसे आपका रिमोट कंट्रोल है, उसके अंदर जो सॉफ्टवेयर इंटीग्रेट किया जाता है उसे हम क्या बोलते हैं? फर्मवेयर, स्पेशल पर्पज़ के लिए। मान लीजिए आपकी वॉशिंग मशीन है, उसके अंदर जो सॉफ्टवेयर डाला जाता है उसे हम क्या बोलते हैं? फर्मवेयर। फ्रीवेयर वो सॉफ्टवेयर होता है जो over the internet openly available होते हैं, फ्री ऑफ कॉस्ट अवेलेबल होते हैं, उसे हम क्या बोलते हैं? फ्रीवेयर। वो सॉफ्टवेयर तो सॉफ्टवेयर होता ही है। तो इसका आंसर है आपका मालवेयर। 21 देखिए, a computer virus is a hardware, software, bacteria, none. तो वायरस जो होता है वो क्या होता है? आपका सॉफ्टवेयर होता है। What does DOS stand for? तो देखिए मैंने अभी आपको बताया था ऊपर, डीओस मतलब denial of services. What does DDoS stand for? अब डीडीओस की फुल फॉर्म क्या होती है? तो सबसे पहले देखिए डिनाइल ऑफ सर्विसेज का है यहाँ पर, वो होता है डिस्ट्रीब्यूटेड डिनाइल ऑफ सर्विसेज। आगे वाले डी का मतलब क्या है? Distributed denial of services.
Malware can steal your information, gain unauthorized access, harm your computer, all of the above. तो जो मालवेयर होता है जिसकी नीयत ही खराब होती है, वो स्टील मतलब डेटा चुराना, तो आपका डेटा चुरा सकता है, वो आपके बैंक के खाते के अंदर घुस सकता है, वो आपके computer को भी ख़राब कर सकता है। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? डी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। फिर देखिए 25, dash is a malware when executed replicated itself by modifying other computers program and insert into own code. तो देखिए ये ऐसा मालवेयर जो क्या करता है, अपने आप को क्या करता है, रेप्लिकेट करता है। रेप्लिकेट का मतलब क्या होता है? डुप्लीकेट कॉपी बनाना। ये काम किसका होता है? वायरस का होता है। वायरस क्या होता है? फाइल के साथ चिपक जाता है और अपनी खुद की कॉपी बनाता रहता है, क्लोन बनाता रहता है और जनरेट कर दिया, इसकी कॉपी है, कॉपी है, कॉपी है, कॉपी, इस तरह से क्या करता है, आपको सिस्टम को भर देगा, वो सिस्टम को क्या कर देगा, हैंग कर देगा। ठीक है। स्पाम क्या होता है? वो मैसेज जिसके अंदर आपके पास मेलिशियस कंटेंट होने का खतरा है, मतलब ऐसा डेटा जो आपके computer को इन्फेक्ट कर सकता है, और ये किसके अंदर आता है? ईमेल के थ्रू। ओके, उसे हम क्या बोलते हैं? स्पाम। इसलिए मेल बॉक्स के अंदर एक स्पाम फोल्डर भी आता है। उनको ऐसा लगता है कि भाई इस लिंक के अगर ऊपर क्लिक किया तो आप क्या कर सकते हैं, फिशिंग का शिकार हो सकते हो। फिशिंग क्या होती है हम आगे बढ़ेंगे। फिर देखिए स्पाईवेयर क्या होता है ये भी हम आगे देखते हैं, एडवेयर क्या होता है हम आगे देखते हैं। चलिए, तो इसका आंसर मैंने बता दिया है, virus. Dash is a malware that runs by themselves. अब देखिए जो भी जो मालवेयर है आपके वॉर्म्स है, ट्रोजन, ये सारे सॉरी वायरस है, मालवेयर सॉरी वायरस है, ट्रोजन हॉर्स है, वॉर्म्स है, ये सारे किसके टाइप है? आपके मालवेयर के टाइप है। Okay, dash is a malware that runs by themselves without any executable file and can spread very quickly over the network. तो ये एक तरह का मालवेयर है जो क्या कर सकता है, बिना एग्जीक्यूटेबल फाइल के भी स्प्रेड हो सकता है और पूरे नेटवर्क के अंदर स्प्रेड हो सकता है। तो इस तरह के मालवेयर को हम क्या बोलते हैं, वॉर्म्स बोलते हैं। तो ये ऊपर इसकी डेफिनेशन लिखी हुई है और नीचे आपको टिक करना है सही आंसर। तो वॉर्म्स क्या होते हैं, जो नेटवर्क पूरे नेटवर्क के अंदर फैल सकते हैं, ठीक है, और वो खुद एग्जीक्यूट हो जाते हैं। 27 देखिए, dash is a malware that binds itself to image file and audio file, या डज नॉट इमेज फाइल और audio file, does not need executable file, can disrupt computer system. तो ऐसा मालवेयर जो खुद को बाइंड कर देता है, चिपका देता है, किसके पीछे, इमेज फाइल या ऑडियो फाइल के, इसको भी एग्जीक्यूटेबल फाइल की जरूरत नहीं है, तो उसे हम क्या बोलते हैं, पता है आप मेरे को, ट्रोजन हॉर्स। क्या बोलते हैं, ट्रोजन हॉर्स। तो आपको डिफरेंस पता होना चाहिए। देखिए नेटवर्क के अंदर फैलता है तो वॉर्म्स, और अगर आपकी इमेज फाइल या ऑडियो फाइल या नॉन एग्जीक्यूटेबल फाइल के साथ चिपक जाता है तो उसे हम क्या बोलते हैं, ट्रोजन हॉर्स।
ट्वेंटी एट देखिए, dash is a malware that encrypts data in a computer until victim pays a payment. तो ये क्या करता है, देखिए आपके computer के अंदर डेटा है, उससे पूरे डेटा क्या करता है, ऐसा मालवेयर जो क्या करता है एनक्रिप्ट कर देगा। तो देखिए वैसे तो हम एनक्रिप्टेशन किसके लिए यूज़ करते हैं, एनक्रिप्शन डेटा को प्रोटेक्ट करने के लिए। कई बार हैकर क्या करते हैं कि अपना डाटा एनक्रिप्ट कर देते हैं। अब उसको डिक्रिप्ट करने के लिए आपको उसकी, उसके पासवर्ड चाहिए, भाई उसकी एल्गोरिथम चाहिए, कोड चाहिए। तो वो क्या बोलता है कि भाई आपको इसके आपके डेटा को डिक्रिप्ट करना है तो आप मुझे पैसे दो, आप मुझे पैसे दोगे तो आपको क्या करूँगा, आपके डेटा को वापस डिक्रिप्ट करके आपको प्लेन टेक्स्ट के अंदर दे दूंगा। तो क्या मांगता है, पैसा मांगता है, और इसको क्या बोलते हैं, रेंसम बोलते हैं ना। जो ये पेमेंट मांगता है उसे रेंसम बोलते हैं, और इस तरह के मालवेयर को हम क्या बोलते हैं, रैंसमवेयर। ठीक है, इसका एक एग्जाम्पल है, अभी हाल ही एक साल हो गया, डेढ़ साल हुआ, वाना क्राई करके एक रैंसमवेयर आया था जिसने यही टेक्निक यूज़ की थी। क्या किया था, computer के जो डेटा था उसको पूरे को एनक्रिप्ट कर दिया था, और जब कोई एक्सेस करना चाहता है यूज़र तो वो बोलता है कि भाई आप मेरे को पैसे दो, इसलिए उसका नाम रखा गया वाना क्राई। यूज़र क्या करना चाहता है, रोना चाहता है। ये नहीं होता I wanna go to work, I wanna smile, I wanna do a job, तो वाना क्राई मतलब मैं रोना चाहता हूँ, क्योंकि उसके डेटा को हैकर ने एनक्रिप्ट कर दिया। तो ये किसका एग्जाम्पल है, रैंसमवेयर का। I love you, I love you is a example हो। तो देखिए I love you जो एग्जाम्पल है किसका है, आपका वॉर्म्स का एग्जाम्पल है। ठीक है, याद रखना आपको ये। फिर देखिए brain boot sector is example, ये है वायरस का है, और आपको इसमें ध्यान रखना है कि ब्रेन बूट सेक्टर है जो फर्स्ट वायरस है जो डिस्कवर हुआ था, first virus discover all over the world, उसका नाम क्या है, ब्रेन बूट सेक्टर। 32 देखिए, dash record everything the user type on computer system to obtain password and other sensitive information. तो ये क्या करता है, आपके computer सिस्टम के ऊपर आप कुछ भी टाइप करते हो, सिस्टम के मतलब कीबोर्ड, कीबोर्ड के ऊपर आप जो भी प्रेस करता है उसको ये रिकॉर्ड कर देता है, और क्या करता है फिर उससे आपका क्या होता है, पासवर्ड चुरा लेता है और आईडी भी चुरा लेता है। तो इस तरह के मालवेयर को हम क्या बोलते हैं, की लॉगर। की लॉगर के अंदर क्या होता है, देखिए ये क्या करता है, आपका जो computer है और ये आपका सीपीयू है, यहाँ पे यूएसबी है, इसके अंदर क्या करता है, एक की लॉगर टूल होता है, डिवाइस होता है, उसको इंजेक्ट कर देता है। उसके अंदर क्या होता है, एक सॉफ्टवेयर होता है, वो सॉफ्टवेयर क्या करता है, जो भी आप computer में जो भी एक्टिविटी करते हो उसको क्या करता है, रिकॉर्ड कर लेता है। ठीक है, और फिर क्या करता है, हैकर उसको ले जाता है। आई बात समझ में? तो इससे आप क्या कहते हैं, की लॉगिंग, भाई आपके जो भी प्रेस कर रहे हो ना उससे उसको एक्टिविटी का पता चल जाता है। ओके, इस तरह की कहाँ यूज़ करते हैं आप बताओ मेरे को। तो देखिए हम्म, सभी जने क्या करते हैं, आपका ये नेटवर्क है और ये आपके गेटवे या राउटर है और ये मान लीजिए आपका नेटवर्क है। आप क्या करोगे, यहाँ पे फायरवॉल लगाओगे, यहाँ भी फायरवॉल लगाओगे, इनपुट आउटपुट दोनों जगह। तो वही वो हैकर तो कहीं से आ ही नहीं सकता ना, जैसे अंदर घुसेगा आप पैकेट को ड्रॉप कर देगा। वैसे तो आ ही जाते हैं, पर सबसे बेस्ट तरीका क्या है कि आप कैसे भी करके इस नेटवर्क के अंदर ही घुस जाओ। तो आप क्या करो, दोस्ती कर लो अपने दोस्त से और जाओ उसके सीपीयू में और वहाँ पे आप क्या करो, एक की लोगो लगा दो और उससे क्या कर सकते हो आप, उसके आईडी, पासवर्ड, सेंसिटिव इन्फॉर्मेशन सारी की सारी एक्सेस कर सकते हो। ऐसा करते हैं ना। थर्टी फोर देखिए, which is not computer protection method from malicious attack. इनमें से कौन सा मेथड नहीं है मेलिशियस अटैक से बचने का? Install antivirus, don't open executable email attachment, keep operating system updated, don't use pirated software, disable antivirus. तो अगर आप एंटीवायरस को डिसेबल करोगे तो आप क्या हो जाओगे, इन्फेक्ट हो जाओगे। तो बाकी जो सारे लिखे हुए ना चार, वो क्या है, प्रोटेक्शन मेथड फ्रॉम वायरस और malware. Dash is a malicious technique that exploit human error. ये ऐसी टेक्निक है जो ह्यूमन एरर, देखिए वापस देखते हैं, dash is a malicious technique that exploit human error to gain private information. देखिए आप जब भी सर्फिंग करेंगे या जब भी आप computer चलाएंगे तो कुछ ना कुछ गलती करते हैं, आप किसी लिंक के ऊपर डाउनलोड क्लिक कर देते हैं या किसी लिंक को आप क्या कर सकते हैं, किसी अन मेलिशियस फाइल को आप डाउनलोड कर देते हैं। ओके, तो ह्यूमन जो भी एरर करता है, ओके, उस टेक्निक को हम क्या बोलते हैं, जो अगर ह्यूमंस कोई एरर कर रहा है और उसके थ्रू अगर आप हैक हो जाते हो तो उस टेक्निक को हम क्या बोलते हैं, सोशल इंजीनियरिंग। इसके जो सोशल इंजीनियरिंग का जो एग्जाम्पल है वो क्या है, फिशिंग, बाइटिंग, ऑनलाइन स्कैम, जो ऑनलाइन जो भी स्कैम होते हैं। ओके, तो social engineering is a malicious technique that exploit human error to gain private information. आपकी प्राइवेट इन्फॉर्मेशन को क्या कर सकता है, वो गेन कर सकता है। थर्टी सिक्स देखिए, dash is an activity done on telephone network to make free calls और फोन टेपिंग। फोन टेपिंग की जो एक्टिविटी की जाती है उसे हम क्या बोलते हैं, क्या बोलते हैं, फ्रेकिंग। उसको हम क्या बोलते हैं, फ्रेकिंग। ओके, और फ्रेक किसे बोलते हैं, जो इसके अंदर इन्वॉल्व होता है। टर्म्स का आपको ध्यान रखना है, टेलीफोन की बात की है तो फ्रेकिंग। थर्टी सेवन देखिए, SQL query is use to exploit user database to gain unauthorised access.
तो इस तरह को हम क्या बोलते हैं, एसक्यूएल इंजेक्शन। नाम से ध्यान रखना है, अगर ये डेटाबेस है और हैकर क्या करना चाहता है, आपके इसके अंदर एंटर करना चाहते हैं, तो किसका यूज़ करेगा, एसक्यूएल इंजेक्शन। एसक्यूएल इंजेक्शन के अंदर क्या करता है, वो कुछ क्वेरी फ्रेम करता है, जैसे स्टार स्लैश हैश, और वो क्या करता है, जो क्वेरी आपने लगी इस तरीके से कॉम्बिनेशन से क्या करता है, वो क्वेरी जो आपने पहले यूज़ की हुई है कोडिंग के अंदर उसको बाईपास कर देता है। तो इस टेक्निक को हम क्या बोलते हैं, एसक्यूएल इंजेक्शन। थर्टी एट देखिए, something which capture unencrypted data passing through network traffic through sniffer packet is called sniffing. देखिए ये नेटवर्क है और यहाँ पे बहुत सारा डेटा जा रहा है, एनक्रिप्टेड भी और अनएनक्रिप्टेड भी। तो स्निफर पैकेट क्या करता है, जो अनएनक्रिप्टेड डेटा उसको क्या करता है, कैप्चर कर देता है और जो हैकर जिसने इसको भेजा है उसको भेज देता है। तो हैकर क्या करता है, उस डेटा का यूज़ करके आपके सिस्टम को क्या कर सकता है, एक्सप्लॉइट कर सकता है। इस टेक्निक को हम क्या बोलते हैं, स्निफिंग। ठीक है, फिर देखिए next question, full form of X S. तो ये वेरी इंपॉर्टेंट है, एक्स एस एस की फुल फॉर्म क्या है, क्रॉस साइट स्क्रिप्टिंग। बाकी ये नहीं है दोनों। फोर्टी देखिए, in dash browser is targeted by injecting malicious script. तो ये जो टेक्निक है क्रॉस साइट स्क्रिप्टिंग बोलते हैं, इसके अंदर आपके ब्राउज़र के ऊपर एक स्क्रिप्ट रन कराई जाती है मेलिशियसली और आपके ब्राउज़र को क्या किया जाता है, टारगेट किया जाता है। तो इसको हम क्या बोलते हैं, क्रॉस साइट स्क्रिप्टिंग। ध्यान रखना है, एसक्यूएल इंजेक्शन किसे बोलते हैं, क्रॉस साइट स्क्रिप्टिंग किसे बोलते हैं, टर्म्स आपको ध्यान रखनी है। फोर्टी वन देखिए, in computer dash is a network security system that monitor and control incoming and outgoing packet based on rules. तो स्पाईवेयर, कुकी, स्पैम और फायरवॉल। तो कौन करता है ये, फायरवॉल। computer नेटवर्क जो टॉपिक था उसके अंदर मैंने आपको अच्छे से बताया था फायरवॉल के अंदर कि फायरवॉल क्या करती है, जो भी पैकेट आ रहा है जा रहा है उसको क्या करती है, इंस्पेक्ट करती रहती है। ठीक है, फोर्टी टू देखिए, pretty good privacy algorithm is use by. तो ये आपको ध्यान रखना है, याद करना है, एक प्रेटी गुड एल्गोरिथम होती है वो क्या करती है, सॉरी कौन यूज करता है, ईमेल और फाइल इंक्रिप्शन। तो इसका आंसर है both. A digital signature is required by for non repudiation of communication by sender, for all email sending, for all DHCP server और नन। तो डीएचसीपी सर्वर हो नहीं सकता इस केस के अंदर आपका आंसर ए। तो मैंने आपको पहले ही बोला बोला था नॉन रेपुडिएशन का मतलब क्या हुआ, सेंडर डिनाई नहीं कर सकता कि मैं मैसेज भेजूं और रिसीवर डिनाई नहीं कर सकता कि मैं मैसेज रिसीव करूं। ठीक है, तो अगर आपको मैसेज भेजना है तो आप डिजिटल सिग्नेचर के थ्रू भेज सकते हैं। फिर देखिए नेक्स्ट क्या है, थ्री सिक्योरिटी गोल्स। तीन सिक्योरिटी गोल्स कौन से हैं, तो आपको ध्यान रखना है, कॉन्फिडेंशियलिटी, इंटीग्रिटी और नॉन रेपुटेशन। ये हमने पढ़े भी थे ऊपर। ठीक है, कॉन्फिडेंशियलिटी, इंटीग्रिटी और अवेलेबिलिटी।
तो मेरे ख्याल से हमारे क्वेश्चन जो है वो ख़त्म हो चुके हैं। तो प्लीज़ कमेंट ज़रूर करें, लाइक ज़रूर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, नोटिफिकेशन बेल आइकन को प्रेस करें, वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, ओके। और आपके आरबी सर है उनको ऑनलाइन प्रमोट करें जो हूँ मैं, ठीक है। तो अगर आप इसी तरह से प्यार देते रहेंगे तो मैं ये समझिए कि basic computer instructor या senior computer instructor के जितने भी क्वेश्चन बनेंगे टॉपिक वाइज सब्जेक्ट वाइज मैं, मैं लेता लेके आता रहूँगा, ओके। और जल्दी ही मैं टेस्ट सीरीज़ लॉन्च करूँगा एग्ज़ाम से एक या डेढ़ महीने पहले, तो उसको प्लीज़ ज़रूर आप अटेंड करें, ठीक है। चलिए, थैंक यू।